किसान अपने परिवार से देश का पेट भरने के लिए जोड़ियों में बीज लेता है, बीज बोने के लिए मेहनत करता है। प्रकृति के साथ सरकार की अजीबोगरीब नीति के कारण किसानों को अक्सर बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। आजकल प्रकृति की अनियमितताओं के कारण बारिश कभी नहीं होती है, कभी कम गिरती है, कभी अधिक बारिश होती है। भंडारा और गोंदिया जिलों जैसे रामटेक तहसील में धान किसानों की मुख्य फसल है। तालुका कृषि अधिकारी रामटेक द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार रामटेक तहसील में इक्कीस हजार तीन सौ एक दशमलव चौपन हेक्टेयर क्षेत्र में धान लगाया गया है। उन्होंने कहा कि तहसील में कपास की खेती चार हजार छह दशमलव बीस हेक्टेयर क्षेत्र में की जाती है। तालुका कृषि अधिकारी ने कहा कि कपास की फसल फूल और बंधन के चरण में है और फसल के संबंध में तालुका स्तर की स्थिति संतोषजनक है। एहतियात के तौर पर किसानों को सलाह दी जाती है कि वे 50 प्रतिशत कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 25 ग्राम डब्ल्यूपी प्लस 1 ग्राम स्ट्रेप्टोसाइक्लिन को 10 मीटर पानी में मिलाकर बारिश शुरू होने के बाद मौसम की स्थिति के आधार पर स्प्रे करें। तालुका में 2425.45 हेक्टेयर अरहर की फसल की खेती की जा रही है और फसल विकास के चरण में है। तहसील में सोयाबीन 10 हेक्टेयर तो सब्जी भाजी 3 हेक्टेयर में कुल नुकसान हुआ है। देवलापार आदिवासी बहुल क्षेत्र में धान सात हजार आठ सौ इक्कीस दशमलव चौपन हेक्टेयर है। खेत में बारिश के पानी के जमा होने के कारण कृषि सहायक के माध्यम से अतिरिक्त पानी को तुरंत निकालने की सलाह दी गई है। प्रारंभिक रिपोर्ट के अनुसार तालुका अधिकारियों ने आशंका जताई है कि लगातार बारिश से नुकसान और बढ़ सकता है। BCN news के लिए देवलापार से हरीश वैदिक की रिपोर्ट।